तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ whatsapp के नए अपडेट के बारे में। नए अपडेट करने का दोस्तों इसमें करा क्या उन्होंने एक नए फीचर को बोल सकते हैं, एक नया यूआई को जोड़ दिया गया है whatsapp के वॉइस कॉल में। जब भी अगर आप whatsapp पे वॉइस कॉल करते थे, वहाँ पर अगर आपको किसी को मर्ज करना होता था तो पहले अलग आइकन आता था। अब अगर आप वहाँ पर उसको जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक नया यूआई मिलेगा, या बोल सकते हैं नया आपको लेआउट मिलेगा। दोस्तों ये जो नया फीचर, नया यूआई है, या बोल सकते हैं नया लेआउट है, फिलहाल whatsapp के बीटा यूज़र को मिल चुका है दोस्तों। कुछ टाइम बाद ये नॉर्मल यूज़र को रोल आउट हो जाएगा। दोस्तों आज की वीडियो में बताने वाला हूँ ये कहाँ मिलेगा, कैसे आप इसको यूज़ कर पाएंगे और कैसे इसमें अगर आपको नए बंदे को जोड़ना हो whatsapp वॉइस कॉल में आफ्टर नया लेआउट या बोल सकते हैं नया यूआई के बाद। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA tech में। दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको करना है अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको कर लेना है अपने whatsapp को पहले अपडेट। जब तक आप उसको अपडेट नहीं करेंगे तो ये आपको नया फीचर नहीं मिलने वाला। फिलहाल ये बीटा यूज़र के लिए, अगर नॉर्मल यूज़र है तो आपको वेट करना रहेगा। आपको कर लेना है दोस्तों यहाँ पर अपडेट करने के बाद ओपन। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको ऐसा इंटरफेस मिलने वाला है। यहाँ पर आपको जाना है कॉल्स पे। आपको किसी भी अपने whatsapp के नंबर पे या किसी फ्रेंड के नंबर पे आपको कॉल कर लेना है। कॉल करने के बाद तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरी यहाँ पर कॉल कनेक्ट हो गई है। कॉल कनेक्ट होने के बाद आपको देखेंगे यहाँ पर जो नीचे का जो नया है ये आपको नया पार्टिसिपेंट मिल रहा होगा, या बोल सकते हैं नया यूज़र आई मिल रहा है, या नया आपको लेआउट मिल रहा होगा। पहले क्या होता था, अगर आपको किसी को ऐड करना हो तो आपको यहाँ पर प्लस पे क्लिक करना रहता था, ऊपर आपको दिख रहा होगा, यहाँ क्लिक करके आपको किसी को ज्वाइन करना होता था अगर आपको किसी को ज्वाइन कराना है। बट अब आपको ये, ये ऑप्शन नीचे मिल जाएंगे। अगर आपको किसी को यहाँ पर ज्वाइन कराना है तो सिंपली आपको यहाँ पर ऐड पार्टिसिपेंट पे क्लिक करना पड़ेगा और उसके बाद आपको वहाँ पर सर्च करके उसको ज्वाइन कर लेना है और वो यहाँ पर ज्वाइन हो जाएगा, जो कि लेटेस्ट अपडेट में आया। पहले क्या होता था, जो कि मैंने आपको बताया, पहले आपको यहाँ से रहता था, बट यहाँ पर आप कुछ चेंजेस बोले तो ये बस यहाँ पर ये यूआई को चेंजेस करा है, बाकी यूजेस वैसे ही है। कैसे मैं आपको बता देता हूँ। ऐड पार्टिसिपेंट पे क्लिक करा, पार्टिसिपेंट पे मैंने यहाँ पर ही नंबर को सर्च मार लिया जिनको मेरे को कॉल करना है, तो मैंने यहाँ पर इनको कॉल कर दिया। कॉल तो दोस्तों जैसे ही वहाँ पर कॉल कनेक्ट हो जाएगा आपका कॉन्फ्रेंस में, तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा ग्रुप वॉइस कॉल का आपको ऊपर नोटिफिकेशन मिल रहा होगा और नीचे वैसे का वैसे ही आपको मिल रहा होगा। जो लेआउट है यहाँ पर आपको नीचे मिल जाएगा और यहाँ पर अभी रिंगिंग बता रहा है, अभी कॉल उठाया नहीं है तो रिंगिंग पे आ रहा है। तो यहाँ पर आपके जितने भी पार्टिसिपेंट होंगे तो आपको यहाँ पर पता भी लग जाएगा किन्होंने फ़ोन उठा लिया है और किन की कॉल अभी होल्ड पे है, या बोल सकते हैं जिन्होंने उठाया ही नहीं है। तो आपको सब यहाँ पर नरेशन में मिलने वाला है। दोस्तों ये नया यूआई था whatsapp की तरफ से। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ like जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी आप मुझसे Comment करके पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूंगा। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you.